Information Technology का Mobile Phone और Computer का जमाना है जी हैं और इसी जमाने में जादा तर जो couples हैं पती या पतनी हैं किसी और के साथ में बात करने लग जाते हैं अपने Mobile Phone पर, Facebook के माध्यम से, WhatsApp के माध्यम से, अलग-अलग तरीकों से अपने पती या पतनी को छोड़ कर किसी और से अगर बातचीत होनी शुरू हो जाए तो क्या आप इसे Extra Marital Affair में Consider करेंगे, Adultery में Consider करेंगे या नहीं इस प्रश्ण के लिए आपने बहुत सारे कमेंट मेंशन किये और इसका जवाब आपको इस वीडियो में देने की रहेगी मेरी कोशिश चलिए बात करते हैं इस विशेश मुद्दे पर आपका स्वागत है Legal Advice में आपने शुरुआत अशोग पांडे के साथ में की हैं नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लें जब कभी भी पती और पतनी अपने एक दूसरे को छोड़ किसी और के साथ में बात करना शुरू कर दें और जो जो conversation है जो उनकी बातचीत है वो एक label को cross कर जाए मतलब I love you, I want to intimate with you, sexual relation की बात हो नहीं लग जाए उन लोग के बीच में जो intimated relationship है उसके conversation लगातार बढ़ते जाएं और एक दूसरे को वीडियो कॉल करने शुरू कर दें या sex chatting तक मामला पहुँच जाए जिसमें पती या पत्नी के पास अगर ऐसे evidence है कि उसका पती या पत्नी इस तरीके के activity में involved है जहां वो किसी और महिला या पुरुष के साथ में बात कर रहा है और जो conversation है वो sexual है तो इस condition पर वो तलाक के लिए जा सकता है लेकिन adultery का ground नहीं बनेगा ये मानसिक प्रतार्णा का आधार बनेगा मानसिक प्रतार्णा क्यों? mental cruelty क्यों? इस वज़ा से क्योंकि कोई भी पती या पत्नी ये नहीं चाहेगा कि उसका जो साथी है वो किसी और के साथ इस प्रकार से intimidated conversation करे और अगर कर रहा है तो maybe वो physically involved नहीं है लेकिन उसके बावजूद वो मानसिक तोर पर तो involved है लेकिन ये जो opposite spouse है उसके लिए त्रासदी है ये परिशानी है इस वज़ा से mental cruelty में consider होगा और अगर आपके पास ऐसे सबूत हैं तो आप court के सामने प्रस्तुत कर सकेंगे अपनी बात को साबित करने के लिए काफी सारे प्रश्न कि adultery में consider क्यों नहीं होगा देखिए adultery में इस वज़ा से consider व्याभिचार हिंदी में कहते हैं अगर ये adultery में consider करेंगे तो उसकी एक सबसे बड़ी requirement होती है physical relation physical relation मतलब मान लेजे कि मेरा किसी और के साथ adulterious relationship है व्याभिचार का संबंध है तो ये साबित करने के लिए मुझे किसी और लड़की के साथ में ये साबित करना पड़ेगा कि शारेरिक संबंध बने हैं हम लोग के बीच में जो penetration है sexual relation है वो हुआ है अगर वो नहीं हुआ है तो it cannot be considered in adultery और इसे फिर तलाकाधार नहीं लिया जा सकेगा लेकिन अगर कुछ ऐसी conversation जहाँ पर ये proof हो सके या साबित हो सके या hotels के कुछ record या जहाँ पर रुके बहाँ पर आस पडोस में रहने वाले लोग justify कर सके गवाही दे सके बता सके तो इस condition पर ये साबित हो जाएगा कि अगर हमारे पहले भी शारीरिक संबंद बने है तो उसे consider किया जा सकेगा adultery में लेकिन अगर वो शारीरिक संबंद नहीं है mere conversation मतलब कि एवल बातचीते हो रही है किसमें whatsapp पे, facebook पे, instagram में, social media के किसी भी platform पे या mobile phone से तो उसे ये नहीं कहा जाएगा कि it is adultery but yes, it is a mental cruelty ground जिसके आधार पर लिया जा सकेगा तालाक तो ये बहुत clear रहना चाहिए कि अगर आपका पती या पतनी बातचीत कर रहा है तो भी वो तालाक का आधार है आप अगर proceed करना चाहें तो आप कर सकते हैं लेकिन वो आपका mental cruelty में आएगा मानसिक प्रतार्णा में आएगा ना कि adultery व्यबचार के आधार बनीगे आपके तलाक के इस बात को आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि उनके बीच में शारीरिक संबंद नहीं बने और अगर आप justify कर सकें कि उनके बीच शारीरिक संबंद बने है तो definitely it is to be considered a regulatory जब आप court में सावित करेंगे आपको जनकारी कैसी लगी मुझे ज़रू comment box से mention किजेगा साथ ही किसी परिशानी के लिए का करना चाहें बात इस वीडियो के description में detail link है जहां से direct appointment book करके आपकी और हमारी हो जाएगी बात मिलीगे अगले वीडियो में दब तक के लिए स्वास्त और सुरक्षित रहें